तो आखिरकार Brahmastra Movie रिलीज हो जाती है, जिसकी इतनी ज़्यादा हाइप क्रिएट की गई थी कि भाई इतनी बढ़िया मूवी निकलने वाली है, इसके ऊपर इतना टाइम जो है वो दिया गया है और इतने ज़्यादा पैसे इसके ऊपर खर्च किए गए हैं, वीएफएक्स बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे इसके, जैसे हमसे प्रॉमिस किए गए थे। इतना ज़्यादा वेट इस मूवी के लिए किया। मूवी की जो ओपनिंग होने वाली थी उससे पहले टिकट की बुकिंग जो देखने को मिली थी कि भाई बहुत ज़्यादा टिकट इसकी बिक रही है, भाई उसमें से मैं भी था, मैंने भी टिकट बुक करवा ली थी इस मूवी की। और जब इसका मूवी का ट्रेलर रिलीज़ हुआ था तो ट्रेलर मुझे ठीक ठाक लगा था और उम्मीद थी कि यार ये मूवी थोड़ा अलग एक्सपीरियंस मुझे देगी। और जब इस मूवी को देखने पहुंचता हूं, जो इसकी स्टोरी मुझे देखने को मिलती है, सच कहूँ स्टोरी तो है ही नहीं इसके अंदर, आप स्टोरी तो भूल जाना, इसमें आपको स्टोरी देखने को मिलेगी। क्या है वो स्टोरी यार? एक अस्त्र है जिसका नाम Brahmastra है, अब लोग उसी को पाना चाहते हैं, उसी के पीछे लड़ाई है। जस्ट यही सिंपल स्टोरी है। आप मूवी का ट्रेलर देख लो, आपको स्टोरी पता चल जाएगी, यही है। फिर बात करते हैं वीएफएक्स की। वीएफएक्स ऐसे हैं जैसे आपने लेजर शो देखा हो, बस यही है, और कुछ भी वीएफएक्स के अंदर आपको नहीं देखने को मिलने वाला है। इतना ज़्यादा मुझे रिग्रेट हुआ कि मैं ये मूवी देखने आया, मैंने इस मूवी के ऊपर अपने पैसे बर्बाद कर दिए। Shiva जिसके पास एक पावर है जिसको अग्नियास्त्र कहा गया है, आग की जिसके पास पावर होती है। अब ये इसको एक लड़की मिलती है जिसका नाम ईशा होता है, जिसको Alia Bhatt ने प्ले किया है। अब दोनों मिलते हैं, दोनों की पहली नज़र में प्यार हो जाता है और बस भाई साहब वो Bollywood की पुराने डायलॉग, सेम चीप डायलॉग, भाई पहली नज़र का प्यार, दोनों एक दूसरे को नहीं छोड़ेंगे, कोई कोई मतलब जीरो करेक्टर डेवलपमेंट है। आप Shiva से क्यों कनेक्ट हो रहे हैं, कोई रीजन नहीं दिखाया गया, बस Shiva है, उसके पास पावर है, लड़की मिल रही है, लास्ट में एंडिंग में ये बता देंगे कि भैया प्यार ही सबसे बड़ा है, प्यार की ताकत के आगे कुछ नहीं है। अरे यार सच में सर दर्द कर देती है वो सब चीज़ें। इतने बकवास डायलॉग लिखे हैं, इतने बकवास डायलॉग लिखे हैं इस मूवी के, और स्टोरी इसमें है नहीं, वीएफएक्स इसमें सच कहूँ यार वीएफएक्स तो है ही नहीं यार। और ऐसा नहीं है कि मैं कहूँ कि यार लॉजिक ढूंढो इस मूवी के अंदर, लॉजिक की बात साइड में रखो। मैं मूवी जब देखने जाता हूँ एंटरटेनमेंट के पर्पस पे जाता हूँ कि हाँ एंटरटेनमेंट मिल रहा है कि नहीं मिल रहा है। भाई रियल लाइफ में जो चीज़ें पॉसिबल नहीं है वो रियल लाइफ में हम देखने की कोशिश करते हैं, उसे हम इंजॉय करते हैं। तो लॉजिक मैं कभी भी नहीं लगाता हूँ किसी मूवी के अंदर, तो उस बिहाफ से तो मैं बात करूँगा भी नहीं। वीएफएक्स स्टोरी वो तो होनी चाहिए इसके अंदर। आप जितना ज़्यादा खर्चा कर रहे हो, हमने कहा है कि 400-500 करोड़ रुपए हमने इसके ऊपर खर्चा कर रखा है, वीएफएक्स आपको देखने को मिले, वो कहाँ है? लेजर शो दिखा रहे हो हमको, वो तो वैसे ही देख लो यार, लेजर शो देखना था। ऐसा नहीं है कि मैं Bollywood से नफरत करता हूँ इसलिए इस मूवी की बुराई कर रहा हूँ, भाई साहब वो भी नहीं है। मुझे उम्मीद थी इस मूवी से, सच में लिटरली मुझे इस मूवी से उम्मीद थी कि कुछ ना कुछ तो ये नया दिखा देंगे, लेकिन नहीं भाई। एप्रिसिएशन तब मिलती है ना जब कंटेंट पे वर्क किया गया हो। यार यहाँ पर तो खाली पीली हाइप ही क्रिएट की गई थी, ये ऐसा देखने को मिलेगा वैसा देखने को मिलेगा, सच में कुछ भी नहीं था। फिर बात करता हूँ इसके अंदर मैं परफॉर्मेंस की, हंसी आती है यार वो परफॉर्मेंस मैंने जो देखी है।
जो Alia Bhatt की मैंने जो परफॉर्मेंस देखी है, एक वीडियो मैंने ट्विटर पर देखी, वो ट्विटर की जो वीडियो मैं आप लोगों को शो करना चाहता हूँ, सेम वही जो है Alia Bhatt ने कर रखा है।
Shiva तुम्हारा हाथ, Shiva, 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 Shiva तुम ठीक हो? Shiva, गुरुजी Shiva को दौरे पड़ रहे हैं, उसको, उसको सब नजर आ रहा है। तो झूठ क्यों बोला Shiva? आ, कुछ भी नहीं है Shiva, बस तुम्हारे प्यार में जल गई। Shiva, Isha तुम्हारा बटन है।
अब जो ये मूवी है भारतीय संस्कृति के ऊपर आधारित है, भाई भारत के अंदर जो वेदों शास्त्रों के अंदर जो दिव्य शक्ति के बारे में बताया गया है, जो अस्त्र थे उनके बारे में बताया गया है, उनको लेकर जो है ये मूवी बनाई गई है। अस्त्र जो थे इनके अंदर इतनी पावर थी। भाई साहब जो मूवी एक हिंदुइज्म या फिर भारतीय संस्कृति के ऊपर होनी चाहिए थी, उसमें रेफरेंस नहीं देखने को मिलता है हमें कहीं पर भी भारतीय संस्कृति का। जो वर्डिंग है इसके अंदर, जो Hindi प्योर Hindi इसके अंदर होनी चाहिए थी, वो है ही नहीं। मतलब कहीं कहीं पर तो उर्दू वर्ड यूज करके, अरे क्या मतलब बनता है उस चीज का यार, उस चीज का तो ध्यान रख लो कम से कम। फिर आप यार कहाँ से हमें कनेक्ट कर रहे हो भारतीय संस्कृति, कहीं से भी नहीं। वो आप मॉडर्नाइजेशन का ऐसा कॉन्सेप्ट पेल दिया है इसके अंदर, कहीं से भी किसी भी करेक्टर से आप कनेक्ट होके दिखा दो। मतलब यार एक मूवी थी पुरानी, शायद वो रुद्राक्ष करके ऐसी मूवी थी, वही सेम फीलिंग इस मूवी को देखने को मिली। खासकर जो Amitabh Bachchan का जो करेक्टर था यार, वही मुझे फील आ रहा था यार यही मैं रुद्राक्ष मूवी देख रहा हूँ, कोई भी इसके अंदर डिफरेंस नहीं है। पुरानी घिसी पिटी चीज़ों को हमें हमारे सामने रख दिया गया है, वही मॉडर्नाइजेशन के नाम पर वही भारतीय संस्कृति को हम दिखाएंगे, कुछ भी देखने को नहीं मिलता है। और अगर इस मूवी के मैं लूप होल्स गिनाने बैठूँ ना, बहुत ज़्यादा इस मूवी के लूप होल्स हैं, मतलब इतनी ज़्यादा कमियां हैं, बावजूद उनके उनको हटा कर भी मैं ऊपरी ऊपरी तौर पर बात कर रहा हूँ कि हाँ इसको वन टाइम कंसिडर कर सकते हैं कि नहीं कर सकते, तब भी नहीं कर पाएंगे यार इसको वन टाइम कंसिडर। लेकिन बावजूद इसके जिसके इसके रिव्यू हैं, मेरे ही रिव्यू नहीं बल्कि आप जो जनता है जो मूवी देखकर बाहर आ रही है उनसे आप पूछ लीजिए, वो खुद इस मूवी को देखकर फ्रस्ट्रेट हुए। यार कोई मूवी देखने जा रहा है, अपने रुपए खर्च कर रहा है, एटलीस्ट उसको संतुष्टि तो होनी चाहिए, सेटिस्फैक्शन तो होना चाहिए कि उसने एक अच्छा एंटरटेनमेंट तो लिया। यार हम मूवी क्या चप्पल लेने जाते हैं तो चप्पल के ऊपर सौ रुपया खर्च करते वक्त भी ये बात उससे कर रहे होते हैं दुकानदार से कि चलेगी कि नहीं चलेगी, नहीं चली तो इसको वापस करके जाऊंगा, ऐसी बातें। लेकिन यहाँ पर यार ये मूवी के जो पैसे बर्बाद हुए हैं वो किससे बोले हैं? तो मेरी तरफ से तो भाई मैं इस मूवी को मैं देना चाहूंगा थ्री आउट ऑफ टेन। अगर आप लोगों ने मूवी देखी है तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों को कैसी लगी, और अगर नहीं देखी है तो मैं तो रिकमेंडेड करूंगा नहीं, बाकी आप अपने रिस्क पे देख सकते हो। बावजूद इसके कि मूवी का ब-, जो, अ, रिव्यू है, लोग इस मूवी को देखने जा रहे हैं, कलेक्शन इसका बढ़ता जा रहा है, खैर आप अपने रिस्क पे ही मूवी देख सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।